मेरा दिल भी कितना पागल है, ये प्यार तो तुमसे करता है।
हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? दोस्तों, जब आप Starmaker पे गाना गाते हैं तो सॉन्ग को सेव करने से पहले रूम और रिवर्ब को सेटिंग करना होता है। अगर आप इसे परफेक्ट सेटिंग नहीं कर पाते हैं तो स्टूडियो जैसे आपकी आवाज़ नहीं हो पाती है। इसे परफेक्ट सेटिंग कैसे करना है आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा। गारंटी के साथ बोलता हूं, इस वीडियो के बाद आपको रूम और रिवर्ब का कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। बस आप वीडियो को स्किप मत करिएगा और अंत तक ज़रूर देखिएगा। दोस्तों, मैंने जो एक सॉन्ग गाया है उसे आप एक लाइन पहले सुन लीजिए।
दिल भी कितना पागल है, ये प्यार तो तुमसे करता है, मेरा दिल भी कितना।
दोस्तों, अब मैं इसे यहाँ से इफेक्ट पे क्लिक करता हूँ, फिर कस्टम सेटिंग करता हूँ। अब मैं रूम साइज को ज़ीरो कर देता हूँ और रिवर्ब को आगे पीछे करता हूँ। फिर देखिए वॉइस में क्या फ़र्क आता है। पहले सॉन्ग को प्ले कर लूँ।
पागल है, ये प्यार तो तुमसे करता है, पर सामने जब तुम आते हो, पर सामने जब तुम आते हो, कुछ भी कहने से डरता है ओ मेरे साजन।
तो दोस्तों, आपने समझ गया कि रिवर्ब जो हम आगे पीछे करते हैं उससे क्या होता है, हमारी आवाज़ जो होती है, ठीक है, आवाज़ का जो टेक्सचर होता है वो क्लीन होता है, इसे शार्प होता है। रिवर्ब साइज को आगे करने से, बढ़ाने से हमारा जो टेक्सचर होता है आवाज़ का वो बहुत ही शार्प होने लगता है और लोगों को क्लियर सुनाई देने लगता है। फिर अब हम रूम साइज को आगे पीछे करते हैं तो क्या फ़र्क होता है ये देखिए।
इससे पहले मैं इसको रिवर्ब को जो है ज़ीरो कर देता हूँ, ठीक है, सॉरी टेन पे रख देता हूँ, थोड़ा रहना चाहिए, नहीं तो रूम का कोई इफेक्ट नहीं होगा। अब रूम साइज को प्ले करते हुए सॉन्ग को आगे पीछे करता हूँ तो फिर क्या फ़र्क आता है ये आप खुद देख लीजिए।
ओ मेरे साजन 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 मेरे साजन, मेरा दिल भी कितना पागल है, ये प्यार तो तुमसे करता है, मेरा दिल भी कितना पागल है, ये प्यार तो तुमसे करता है।
तो दोस्तों आपने देखा, जैसे ही मैं रूम साइज को आगे करते जा रहा हूँ मेरा जो आवाज़ है वो गूंजने लग रहा है। मतलब रूम साइज में क्या होता है, जैसे ही नाम है इसका रूम, मतलब आपका आवाज़ जो है थोड़ा सा कंपन करेगा, वाइब्रेट करेगा और गूंजेगा इसको जैसे जैसे आगे करेंगे तो। अब मैं आपको बता दूं इसका परफेक्ट सेटिंग क्या होता है और कितना पे रखना चाहिए, ठीक है। इसका रेशियो जो होता है साठ और चालीस का होता है, मतलब एक को साठ पे रखिए और दूसरे को चालीस पे रखिए। आगे पीछे पाँच दस हो सकता है, इसके लिए कोई बात नहीं। जैसे मैं रूम रिवर्ब को जो है पैंसठ पे रखता हूँ, रूम को ज़्यादा मत करिए, इससे क्या होगा, ज़्यादा आवाज़ गूंजे लग, गूंजने लगेगा तो लोगों को अच्छा नहीं लगेगा, आपको भी अच्छा नहीं लगेगा। तो रूम को मैं इसको चालीस पे रख देता हूँ, ठीक है। अब मैं फिर से प्ले करता हूँ और देखिए क्या इफेक्ट आता है।
कितना इसको समझाता हूँ, कितना इसको बहलाता हूँ, नादान है कुछ ना समझता है, दिन रात ये आहें भरता है, मेरा दिल भी कितना पागल है, ये प्यार तो तुमसे करता है।
तो दोस्तों अब आप समझ गए होंगे रिवर्ब साइज का यूज हमारे आवाज़ का टेक्सचर जो होता है उसको क्लीन करने के लिए होता है, ताकि दूसरे को हमारा एक एक शब्द अच्छी तरह से क्लीन रूप से सुनाई दे। और रूम साइज जो होता है हमारे आवाज़ में थोड़ा सा कंपन यानी कि थोड़े से गूंजने के लिए होता है। तो दोस्तों और भी सेटिंग्स है जो Starmaker के, इक्वलाइजर, वॉल्यूम, बाकी सारे सेटिंग्स पर मैंने वीडियो बनाया है। इसका लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में शेयर कर दिया है, आप इसे देख सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में।